डिजिटल इंडिया का दम भरती हैं, लेकिन हकीकत इससे कोसों दूर है। भारत की एक सच्चाई देखनी हो तो saraykela आइए, जहां आज भी डायन बोलकर महिला को पीटा जाता है, उसकी हत्या की कोशिश की जाती है। जी हां, जहां हम छुटनी महतो जैसे समाज सुधारक को सरकार उसके मनोबल को सम्मान दे रही है, वहीं आज भी ग्रामीण क्षेत्र में डायन के नाम पर प्रताड़ना का मामला शर्मनाक है। ताजा मामला तिरुलडीह थाना क्षेत्र के कूदा गांव का है। यहां एक महिला को डायन के नाम पर बुरी तरह से पीटा गया। उसके हालात गंभीर होता देख उसे एमजीएम ने अब रिम्स रेफर कर दिया है। वहीं पीड़िता के पति की शिकायत पर किशोरी सहित गांव के ही चार लोगों पर मामला दर्ज किया गया है।
डायन के आरोप में महिला की पिटाई, गांव वालों ने पीटा। किशोरी की तबीयत हो गई थी खराब, महिला पर था तबीयत खराब कर देने का शक, थाने में मामला हुआ दर्ज। यह है कूंदा गांव। ऊपर से तो ये गांव ठीक ठाक दिखता है, पर अंदर से एक बहुत बड़ी घटना को पाले बैठा है। हाल ही में इस महिला को बुरी तरह से पीटा गया है। इतनी पिटाई हुई है कि इसे बेहतर इलाज के लिए रिम्स में भर्ती करवाना पड़ा। ये चल नहीं पाती है। कुछ लोग इसे कंधा देकर बाहर भीतर करते हैं। अब आप भी जानना चाहेंगे कि आखिर इसका गुनाह क्या था, तो जवाब है कि डाइन होने के शक में इसकी पिटाई की गई है। गांव के ही बगल की एक किशोरी बीमार हो गई, शक इस पर गया और कुछ लोगों ने इसे पूरी तरह से पीट दिया।
যেটা এখন ইয়া হয়েছে না ভূত লাগিয়েছে সেই সঙ্গে আমি এক মাস হইল দেখা দেখি নাই হই আর ওই অতটা আমি কি ইয়া করছি। যত ছিল শাড়ি কেক তো আমি ইয়া করিয়া ঝুলাটা পাড়াই গেল আমার শাড়িটা কই।
महिला के पति ने पांच लोगों पर पिटाई का आरोप लगाते हुए थाने में मामला दर्ज कराया है। साथ ही सामाजिक कार्यकर्ता छुटनी महतो से न्याय दिलाने की गुहार लगाई है।
आवेदन आया हुआ है कि डाइन कह करके उसके प्रताड़ित किया गया था, तो इसी मामले में चार व्यक्तियों पर केस किया गया है।
हालत से दुर्गा को हम बचाएंगे। दुर्गा के लिए हम, हम जो, जो पीड़िता के लिए हम काम कर रहे हैं, डाइन पीड़िता के लिए, तो हम दुर्गा के लिए, तो हम दुर्गा को जान बचाएंगे।
पूरा रास्ता में कपड़ा जैसे ही द्रौपदी का वस्त्र हरण जैसा इधर उधर कर दिया और घिसड़ घिसड़ के मारना शुरू।
मान लिया जाए कि इस महिला को न्याय मिल भी जाता है, आरोपियों को गिरफ्तार कर भी लिया जाता है और जेल के अंदर डाल दिया जाता है, लेकिन क्या इस बेकसूर महिला के दर्द को घटाया जा सकेगा? क्या इतने दिनों तक इसने जो पीड़ा झेली है उससे वो घट जाएगा? चांडिल से News11 Bharat के लिए संतोष के साथ सुनील की रिपोर्ट।
इस पर और ज्यादा जानकारी लेंगे saraykela से सहयोगी सुनील हमारे साथ बने हुए हैं। सुनील, जो तस्वीर हमने देखी है वो बेहद शर्मनाक है, ये पूरी जानकारी हमें बताएं। सुनील।
जी बिल्कुल, आपको बता दें ये जो मामला है काफी संगीन मामला है और जितनी भी निंदा की जाए इस मामला को कम है। जी आपको बता दें तिरुल्डी थाना क्षेत्र के टीकर मुंडा वहां का एक ओझा है जो ओझा गुनी का काम करता है और न जाने वो कितने स्त्रियों के ऊपर इस तरह का आरोप लगा भी चुका है। और आज एक बेसहारा जिस जो समाज के बहुत ही कमजोर श्रेणी में औरत आती है, इस औरत को तीन साल पहले भी टिकर मुंडा के द्वारा तंग किया गया था, ऐसी सूचना मिल रही है। लेकिन आज जो टिकर मुंडा के द्वारा किया गया, जो आरोप लगाया गया इस महिला पे, वो काफी मतलब निंदनीय से भी निंदनीय बात है, क्योंकि ये टिकर मुंडा और साथ में उसका एक भाई भी है, वो दोनों मिलकर जिस तरह से इस महिला को प्रताड़ित किया है, सड़क पे दौड़ा के पीटा है, घर में घुस करके नंगा करके पीटा गया उस महिला को। ये एक महिला के लिए सबसे बड़ी, अपने जिंदगी की सबसे बड़ी चुनौती है और इतनी बड़ी हार महसूस कर रही है औरत कि आज ना तो ये जीना चाहती है और ना ही ठीक ढंग से मरने ही समाज उसको देगा। जी हाँ, आपको बता दें कि ये महिला को डायन बता करके बुरी तरह पीटा गया है और इसमें थाने की जो भूमिका है बिल्कुल ही सराहनीय नहीं है। जहां तक थाने की बात की जाए बिल्कुल ही सराहनीय नहीं है, क्योंकि ये मामला थाने के लोग आकर देख रहे हैं और गांव के लोग का सारा तमाशा देखने के बाद भी एक मस आता है पुलिस वाला, उसे सिर्फ पिटाई होने के बाद ले आता है कि इलाज दौरान इलाज करा दिया जाए, लेकिन जो कार्रवाई करनी चाहिए पुलिस को तत्काल, वो पुलिस कार्रवाई कुछ नहीं करती है, तमाशबीन बने रहती है। एक तरह से कहा जाए गांव के बड़े लोग तो इसको सिर्फ तमाशा ही बनाकर छोड़ दिए हैं इस महिला को, और तमाशा देख रहे थे लेकिन इस महिला को बचाने कोई नहीं आया। और मामला टीकर मुंडा की बेटी से भी जुड़ा हुआ है, उसकी बेटी की तबीयत खराब होती है और उसके लिए वो इस महिला को चुनता है और गांव वालों को ये कहता है कि इसकी जो, जो महिला है वही मेरी बेटी को डायन की है, और बस उसे घर वाले और गांव में कुछ अन्य लोग भी उस महिला को मारने दौड़ पड़ते हैं। और यहाँ तक कि उसके पति के गर्दन पे फरसा सटाया हुआ है, जैसा उसका पति कह रहा है कि मेरे गर्दन पे फरसा सटाया हुआ था और मेरी पत्नी को बेरहमी से पिटाई की जा रही है, कमर की हड्डी तोड़ दी गई है, उसके बाती का ये जो साइड का, इसको पंजरी बोलते हैं, पंजरी का हड्डी तोड़ दिया गया है। ऐसे बेरहमी से उन दरिंदों ने पिटाई की है एक अबला नारी की, जिसकी कितनी भी निंदा की जाए कम है। जी
बिल्कुल सुनील, हम 21वीं सदी में जी रहे हैं, लेकिन ये शर्मनाक तस्वीरें आए दिन देखने को मिलती है। इस पूरे मामले में अब तक पुलिस और प्रशासन क्या कुछ कर रहा है? सुनील।
जी।
सुन पा रहे हैं?
जी। जी, मैं आपको जहां तक कार्रवाई की बात है, मैं आपको बता दूं कि फिलहाल पीड़िता के द्वारा एफआईआर दर्ज करा दी गई है तिरुली थाना में, लेकिन पुलिसिया कार्रवाई की जहां तक बात की जाए तो अभी तक किसी गांव में किसी गिरफ्तारी नहीं हुई है। गांव में सन्नाटा जरूर पसरा हुआ है, दिन के उजाले में जैसे कि हम लोगों ने देखा गांव में सन्नाटा काफी पसरा हुआ था, लेकिन पुलिसिया कार्रवाई के नाम पर बिल्कुल ही जीरो है। पुलिस कार्रवाई कुछ नहीं की है और खास करके दरिंदगी की हद पार कर दी है। उन दरिंदों ने एक अबला नारी को जिस तरह से पीटा है, ये देखने के बाद ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जैसा महिला की स्थिति है और जैसा उसके मुंह से वो अपनी दुख बयां कर रही है, वाकई में कलेजा फाड़ देने वाले उसके दुख है। और आज के डेट में जहां लोग चांद पे जाने की बात करते हैं, वहाँ ये डायन प्रथा की बात को लेकर के इस तरह से कर जो काम किया जा रहा है वो कितना निंदनीय है। खैर, छुटनी महतो इस saraykela खरसावां का अभी पद्मश्री पुरस्कार भी उन्हें मिलने वाला है, लेकिन अभी छुटनी महतो की जो तारीफ जितनी भी की जाए कम है। छुटनी महतो ने उस महिला को अपने घर बुलाया, घर बुला करके जो भी उसके शरीर की मालिश थी या फिर जो दवा दारू थी उसके उपाय की। लेकिन अगर बात की जाए पुलिसिया कार्रवाई की तो एक बिल्कुल ही बिल्कुल ही निंदनीय कार्रवाई कहा जाएगा। पुलिस की जो जो दिख रही है, माने जो सहायता करनी चाहिए उस पीड़ित महिला को, वो बिल्कुल ही माने एक तरह से बात कहा जाए कि उसको ध्यान नहीं है उस पुलिस को, उस क्षेत्रीय जो थाना है तिरुली थाना, उसको चाहिए कि उस महिला को पहले समुचित व्यवस्था करे इलाज कराने के लिए। लेकिन एमजीएम महिला गई, एमजीएम से फिर रेफर किया गया उसको Ranchi के लिए, और वहां से भी महिला वहां से वापस आई है, लेकिन अभी भी संतुष्ट नहीं है। वहां की जो चिकित्सकीय जो व्यवस्था इसको दी गई है इस महिला से, ये महिला काफी दर्द से करा रही है। लेकिन हम तो धन्यवाद करेंगे उस छुटनी महतो का, पद्मश्री छुटनी महतो जी का, जो उस महिला की देखरेख के लिए अपना तन मन लगाए हुए है और काफी सेवा कर रही हैं उस महिला की कि कैसे भी इसे जिंदगी मिल जाए, शरीर का दर्द थोड़ा हल्का हो जाए, क्योंकि महिला बात करने की भी स्थिति में नहीं थी। लेकिन फिर भी News11 से खास बात उन्होंने की कि उसके साथ जो जो घटना घटी थी की गई थी, लेकिन कार्रवाई के मामले पर अभी मामला बिल्कुल ही जीरो है। स्थानीय पुलिस, तिरुली थाना पुलिस बिल्कुल ही इसमें माने निंदनीय भूमिका अगर कहा जाएगा उस पुलिस से कहा जाए तो अभी तक किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। और ये सरेआम जो सब पिटाई की गई है महिला की, माने महिला को यहाँ तक कि निवस्त्र कर दिया गया था उस महिला को, और छाती पे और पेट पे लात रख के जिस तरह से महिला की पिटाई की गई है, ये कहीं से भी शोभनीय नहीं है। और जैसा कि वहाँ के लोग हैं, उस गांव के लोग हैं, सब मूक दर्शक बने रहे। पुलिसिया कार्रवाई की तो बात ही करनी बेकार है, क्योंकि पुलिस कार्रवाई के नाम पर बिल्कुल जीरो है। जैसा कि उन दरिंदों ने उस अबला नारी को पीटा है, पुलिस को चाहिए था कि तत्काल उसको गिरफ्तार करे उस आरोपियों को, लेकिन पुलिस की जो ये जो कार्रवाई है बिल्कुल ही निंदनीय कार्रवाई है, बिल्कुल ही बड़ाई के पात्र नहीं है तिरुली थाना पुलिस, क्योंकि जैसा देखा जा रहा है एक अबला नारी के साथ जिस तरह से घटना घटी है, ये कहीं से भी शोभनीय नहीं है।
बिल्कुल सुनील, जिस तरीके से इस महिला के साथ दरिंदगी दिखाई गई है उसमें पुलिस प्रशासन पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर पुलिस प्रशासन होने के बावजूद उन आरोपियों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुनील तमाम जानकारियों के लिए। तो saraykela की तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे, जहां डायन के आरोप में महिला की जमकर पिटाई की गई। इतनी बेरहमी से पिटाई की गई है कि महिला बात करने की स्थिति में नहीं है। और सबसे बड़ी बात कि हम इक्कीसवीं सदी में जीकर भी आज डायन प्रथा के नाम पर कई महिलाओं को बलि चढ़ा दी जा रही है। पुलिस प्रशासन इस दौरान कहीं पर भी पुलिस प्रशासन की ऐसी भूमिका नजर नहीं आई जिससे आरोपियों को गिरफ्तार करना चाहिए था, कोई एक्शन लेने की जरूरत थी, लेकिन ऐसी कोई तस्वीर सामने नहीं आई।